Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो आप लोगों को जैसा कि पता है बिल्कुल अंतिम पंद्रह दिन आप लोगों के लिए बचे हैं। तो इस पंद्रह दिन में मैं आप लोगों को लिए करवाने वाला हूं science का संभावित प्रश्न पत्र। Most important most expected questions हम लोग करेंगे। अगर आप लोगों ने पहले तैयारी कैसी भी हो, कुछ भी हो, सब भूल जाइए, बस आप लोग इस क्लास को फॉलो करिए और आप लोग देखिए क्या शानदार आप लोगों की तैयारी होती है और एग्जाम में देखो क्या शानदार मार्क्स आते हैं। बट रेगुलर आप लोगों को रहना पड़ेगा। क्लियर दोस्तों? तो स्टार्ट करें क्लास को। और आज शाम को जैसा कि मैंने बताया ना, डेली सुबह दस बजे संभावित प्रश्न पत्र करवाऊंगा और शाम को चार बजे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के एमसीक्यू कराता रहूंगा मैं। जैसे ब्रांचेज ऑफ बायोलॉजी, जीव विज्ञान की शाखा से भी बहुत क्वेश्चन आते हैं, तो आज शाम को चार बजे मैं इसके क्वेश्चन करवा दूंगा। ठीक है, सुबह दस बजे डेली ये क्लास होगी, जुड़ जाओ दोस्तों। अलार्म वगैरह सेट कर लिया करो जो भी आप लोगों को करना है, क्योंकि ये अब की बार railway पार। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे हुए पहले क्वेश्चन से। पीडीएफ वगैरह सब आपको मिलेगी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Science Magnet ऐप पे आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, सब मैं आप लोगों को बताता हुआ चलूंगा। बिना टाइम वेस्ट करे हुए पहले क्वेश्चन पे आते हैं, आंसर आप लोग बताएंगे। देखिए दोस्तों क्या बोला जा रहा है, दृष्टिबाधित छात्र, मतलब कोई छात्र है जिसकी दृष्टि में कोई दिक्कत है, ढंग से वह देख नहीं पा रहा, तो निम्नलिखित में से किसका उपयोग अम्ल क्षार संकेतक के रूप में कर सकता है? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से किसका इस्तेमाल वो अम्ल और क्षार का पता लगाने में कर सकता है? क्या लिटमस पेपर का कर सकता है क्या? नहीं सर, लिटमस पेपर का नहीं कर सकता, क्योंकि लिटमस पेपर क्या करता है, अगर उस पर आप लोग अम्ल डालोगे तो लाल लिटमस, ये नीले लिटमस पेपर का रंग लाल हो जाता है, बट वो देख ही नहीं पाएगा, तो उसको पता कैसे पड़ेगा कि आपने अम्ल डाला था ये क्षार डाला था। क्लियर है क्या? टर्मरिक, हल्दी, आप लोगों को पता है हल्दी पे भी आप लोग जब अम्ल या क्षार डालते हो तो उसका रंग परिवर्तित हो जाता है, बट यार ये जो बच्चा है ढंग से देख ही नहीं पाएगा, तो ये पता लगा ही नहीं पाएगा हल्दी के माध्यम से, तो ये देख नहीं पा रहा बट सूंघ तो पा रहा है ना। तो हमारे पास में कुछ इंडिकेटर यानी कुछ संकेतक ऐसे भी है जो अपनी गंध में परिवर्तन की वजह से आपको कुछ ना कुछ सूचना देते हैं। जैसे मैं आप लोगों को बता दूं, ओनियन यानी प्याज भी इसी का एक एग्जाम्पल है। जब प्याज पे आप लोग अम्ल डालोगे ना तो इसकी जो स्मेल है, गंध वैसी की वैसी बनी रहती है, बट जब आप लोग इस पे बेस यानी क्षार डालोगे ना तो इसकी स्मेल चली जाती है। तो मैंने आप लोगों को बोला आपके पास में प्याज है, मैंने इस पे कुछ चीज डाली, आपने देखा यार इसकी गंध गायब हो गई, तो आप लोग पता लगा सकते हो ना कि जो चीज आपने डाली थी, जो चीज डाली गई थी इस पे वो क्या था, बेस यानी क्षार था। सिमिलरली दोस्तों वनीला के साथ में भी ऐसे ही होता है। अगर आप लोग इस वनीला में कोई एसिडिक नेचर यानी अम्लीय प्रकृति का कोई पदार्थ डालोगे तो इसकी गंध वैसी की वैसी रहती है, बट जब क्षार डालोगे ना तो इसकी स्मेल चली जाती है। तो भैया जो व्यक्ति ढंग से देख नहीं पा रहा वो लिटमस पेपर का यूज नहीं कर सकता, हल्दी का यूज नहीं कर सकता, बट इनका तो यूज कर सकता है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे।
क्वेश्चन में बोला जा रहा है तिल चट्टे के हृदय में आलिंद की संख्या कितनी होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो अगर हम लोग बात करें हमारे हृदय की, हमारे हार्ट की, तो हमारे हृदय में कुल चैम्बर कितने होते हैं, कुल कोष्ठक कितने होते हैं? सर चार होते हैं। ऊपर वाले को आप लोग बोलते हो आलिंद यानी ऑरिकल, और नीचे वाले को बोलते हो वेंट्रिकल यानी निलय। तो कुल मिला के हमारे पास में दो ऑरिकल यानी दो आलिंद होते हैं, मैं हमारी बात कर रहा हूं। और अगर बात करें वेंट्रिकल कितने होते हैं सर, दो ही वेंट्रिकल यानी दो ही निलय होते हैं। लेकिन क्या सभी एनिमल के हृदय में चार चैम्बर होते हैं क्या? नहीं सर। अगर हम लोग बात करें मछली की, फिश की, तो सर इनके हृदय में तो दो ही चैम्बर होते हैं। अगर हम लोग बात करें जो रेप्टाइल्स होते हैं, जो सरीसृप होते हैं, सरीसृप किसको बोलते हैं? जो रेंग रेंग के चलते हैं, छिपकली हो गया, ये भी एक रेप्टाइल का एग्जांपल है। तो जितने भी सरीसृप होते हैं उनके हृदय में तीन चैम्बर होते हैं। दो इसके अपवाद हैं, एक तो मगरमच्छ। मगरमच्छ क्या है आप लोगों का? क्रोकोडाइल क्या है सर? क्रोकोडाइल जो है ना वो एक रेप्टाइल है, तो इसके हृदय में तीन चैम्बर होने चाहिए थे, लेकिन दो अपवाद याद रखेंगे, मगरमच्छ और घड़ियाल, ये दोनों रेप्टाइल है, दोनों सरीसृप है, बट इनके हृदय में कितने चैम्बर है? चार चैम्बर है। अब क्वेश्चन पे आता है तिलचट्टे, कॉकरोच में। दोस्तों कॉकरोच के हृदय में कुल कोष्टक की जो संख्या, कुल चैम्बर की संख्या कितनी होती है? तेरह होती है। तो आप तेरह देखते ही ऐसे नहीं कूदोगे, आप कूदोगे ऐसे, एग्जामिनर कूदेगा ऐसे, क्योंकि बोला जा रहा है आलिंद कितने होते हैं, तो इस तेरह में से सात तो होते हैं ऑरिकल यानी आलिंद, और बाकी के छह क्या होते हैं? वेंट्रिकल यानी निलय। दोस्तों याद रह जाएगा क्या? कोई दिक्कत नहीं है ना, समझ में आ गई? और सेशन को यार लाइक और शेयर करते रहो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, बताइए। बोला जा रहा है गति के लिए युगलिना जीव डैश का उपयोग करता है। दोस्तों बहुत सारे जीव हैं जो गति करते हैं, जैसे हम भी गति करते हैं। हम लोग अपनी गति के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं सर? हाथ पैर का इस्तेमाल करते हैं। बट यार सभी के पास में हाथ पैर तो होते नहीं है। तो ऐसा ही एक जीव है युगलिना। आप लोगों से बोला जा रहा है युगलिना कैसे गति करेगा। तो अगर मैं आप लोगों को बता दूं, इस जीव की फोटो दिखाऊं तो ये युगलिना देखो, ये ऐसा लगता है। अब इसमें कहीं हाथ और पैर नजर आ रहे हैं क्या? नहीं, बट फिर भी ये गति तो करता है। तो ये गति करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह पर गति करने के लिए इसकी बॉडी में एक धागे जैसा स्ट्रक्चर होता है। आप लोग देख पा रहे हो धागे जैसा स्ट्रक्चर होता है।
इसी धागे जैसे स्ट्रक्चर को आप लोग बोलते हैं फ्लैजिलम, या इसको आप लोग फ्लैजिला भी बोलते हैं। और इसी फ्लैजिला के माध्यम से वो क्या कर पाता है, गति कर पाता है। तो correct answer option number C हो जाएगा। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बैक्टीरिया जो होते हैं ना, जीवाणु जो होते हैं, ये भी इसी फ्लैजिला, इनकी बॉडी में भी, जैसे मान लो कोई बैक्टीरिया है तो बैक्टीरिया में भी क्या पाया जाता है, फ्लैजिला पाया जाता है, और इसी की वजह से वो क्या कर पाता है, गति कर पाता है। दोस्तों क्या आप लोग बता सकते हो सीलिया किसमें पाया जाता है? तो एक जीव है जिसका नाम है पैरामीशियम। आप लोग बोलेंगे सर मैंने इसका नाम तो सुना ही नहीं। क्या आपने शेर का नाम सुना है? क्या आपने बिल्ली का नाम सुना है? क्या आपने मछली का नाम सुना है? क्यों सुना है? क्योंकि आपने बहुत देखा है उसको। पैरामीशियम वगैरह ये इतने छोटे होते हैं, आप लोग देख ही नहीं पाते, तो जनरली हमारे घर पे इसकी बात ही नहीं होती। बट ये भी तो एक जीव ही है। तो जब एक जीव है जिसका नाम है पैरामीशियम, सर हिंदी में क्या बोलेंगे? हिंदी में भी इसको पैरामीशियम बोलेंगे। तो देखो अगर आप लोग इसकी बॉडी पे देख पा रहे हो क्या चारों ओर ऐसे धागे जैसे स्ट्रक्चर नजर आ रहे हैं क्या? बिल्कुल आ रहे हैं दोस्तों। इसी धागे जैसे स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं सीलिया, और इन्हीं सीलिया का वो इस्तेमाल करता है मूवमेंट में, यानी चलने में, एक जगह से दूसरी जगह चलने में। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए सीलिया का इस्तेमाल कौन करता है मूवमेंट में, तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा पैरामीशियम। समझ में आ गई जी? ठीक है सर, थोड़ी बहुत समझ में आई। ये सूडोपोडिया क्या होता है? तो कोई कोई जीव होते हैं जो सूडोपोडिया का इस्तेमाल करते हैं चलने में, और ये सूडोपोडिया किसमें पाए जाते हैं? अमीबा में पाए जाते हैं, ध्यान आप लोग रखेंगे। दोस्तों टेंटिकल्स क्या होते हैं? एक एनिमल है जिसका नाम है हाइड्रा। मैंने क्या बोला? एक एनिमल है जिसका नाम है हाइड्रा। फोटो दिखाऊं? जी सर फोटो दिखाओ। देखो ये रहा हाइड्रा। तो ऊपर देख रहे हो कि इसके कुछ ऐसे निकल रहे हैं, ऐसे कुछ निकल रही है, है ना, कुछ निकल रहे हैं, इसको बोलते हैं टेंटिकल। तो ये जो हाइड्रा जो कि एक एनिमल है, जो कि एक जंतु है, ये एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए किसका इस्तेमाल करता है? अपना टेंटिकल, टेंटिकल का। सर कैसे करता है? ये पहले ऐसे हो जाएगा, फिर टेंटिकल को नीचे रख के अपना ये नीचे वाला पार्ट ऊपर कर लेगा, फिर ऐसे, फिर ऐसे ना, ऐसे मूवमेंट करता है ये। किसकी मदद से? टेंटिकल की मदद से। क्लियर है? चले आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। चलिए जल्दी से आंसर बताइए। पिता का ब्लड ग्रुप बी है, माता का ब्लड ग्रुप ओ है, तो बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या हो सकता है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं। दोस्तों इसको कैसे सॉल्व करना है, कुछ भी मत करो, आप लोग क्या करो, एक तरफ लिख लो फादर यानी पिता, और एक तरफ आप लोग लिख लो मदर यानी माता। क्लियर है क्या? बिल्कुल। तो फादर का ब्लड ग्रुप क्या दिया हुआ है? बी दिया हुआ है, और मदर यानी माता का ब्लड ग्रुप दिया हुआ है ओ। इतना तो लिख सकते हो बिल्कुल। दोस्तों जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों के पास में आए, आप लोग इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो, लेकिन इसके लिए कंडीशन है।
कंडीशन क्या है, यहां पर दो लेटर होने चाहिए और यहां पर भी दो लेटर होने चाहिए। अब सर एक ही लेटर है, मैं क्या करूं? मान लेते हैं अगर फादर का ब्लड ग्रुप ए बी होता तो यहां पर दो लेटर हो जाते, मदर का ब्लड ग्रुप मान लो ए बी होता तो यहां पर दो लेटर हो जाते, बट सर अभी तो दो लेटर नहीं है, फिर हम लोग क्या करें? और आप बोल रहे हो इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपके यहां पर दो लेटर होने चाहिए, तो हमारे पास तो एक है, दो कैसे बनाए? तो जब भी आपको एक से दो बनाना है आपको किसका इस्तेमाल करना है, ओ का इस्तेमाल करना है। तो इधर भी ओ लिख दो, इधर भी ओ लिख दो। समझ में आ गया? बिल्कुल सर समझ में आ गया। अब जाके क्रॉस कर दो, तो इस बी को इस ओ से क्रॉस करवाओ तो ये तो क्या मिलेगा, बी ओ मिलेगा। इस बी को इस ओ से करवाओगे तो क्या मिलेगा, बी ओ मिलेगा। इस ओ को इस ओ से करवाओगे तो क्या मिलेगा, ओ ओ मिलेगा। और इस ओ को इस ओ से करवाओगे तो क्या मिलेगा, ओ ओ मिलेगा। ठीक है क्या? ठीक है दोस्तों, ओ ओ का मतलब होता है blood group O, O O का मतलब होता है blood group O, B O का मतलब होता है ब्लड ग्रुप बी और बी ओ का मतलब होता है ब्लड ग्रुप बी। तो जो बच्चा होगा उसके, उसका ब्लड ग्रुप या तो बी हो सकता है या ओ हो सकता है। तो क्या हो सकता है, बी या ओ। ऑप्शन में बी दिया हुआ है कि बिल्कुल, तो correct answer option number C हो जाएगा। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? समझ में आ गई? और दोस्तों यार लाइक और शेयर तो करो यार, इसमें कंजूसी मत करो। देखो देखो मैं आप लोगों के लिए बेस्ट दे रहा हूं तो आपको भी कंजूस नहीं बनना है, दोनों तरफ से बिल्कुल मेहनत आनी चाहिए। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। बताओ, सरसों के तेल में कौन सा अम्ल पाया जाता है? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, चलिए एक एक के बारे में बात करते हैं दोस्तों। टार्ट्रिक एसिड आप लोगों को कहां पर मिलेगा? बेसिकली खट्टी चीजों में आपको मिलेगा, जैसे इमली में बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, ठीक है, मैंने यहां पर लिख दिया इमली। ब्यूट्रिक एसिड आप लोगों को कहां पर मिलता है सर? ये वाला एसिड मिलता है मक्खन में। किसमें? बटर में, यानी मक्खन में, जो आप मेरे लगाते रहते हो सर, हम आपके साथ में साथ में बट शेयर नहीं करते। चलो, फॉर्मिक एसिड कहां पर पाया जाता है सर? चींटी के डंक में पाया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस बार क्वेश्चन पूछा गया था एनटीपीसी सीबीटी वन में कि चींटी के डंक में कौन सा एसिड पाया जाता है। सबने रट रखा था फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड, बहुत अच्छी बात है, बट उन्होंने नाम कुछ और पूछा। दोस्तों फॉर्मिक एसिड का आईयूपीएसी नेम क्या होता है? मेथेनोइक एसिड होता है। क्या होता है? मेथेनोइक एसिड होता है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखो, मेथेनोइक एसिड यानी मेथेनोइक अम्ल। सर आईयूपीएसी नेम पूछा है तो कुछ और भी पूछा जा सकता है, बिल्कुल पूछा जा सकता है। इसका फॉर्मूला भी आप लोग ध्यान रखेंगे, क्या होता है? एच सी ओ ओ एच, ठीक है। और जो ये ओलिक एसिड होता है ना, ओलियक करो इसको, ओलियक एसिड या ओलियक अम्ल, ये आप लोगों के कहां पर मिल जाएगा? सरसों के तेल में मिल जाएगा। Correct answer option number D हो जाएगा। चले आगे, चले चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ।
सर्वाधिक आघात वर्धनीय तत्व का परमाणु क्रमांक क्या है? तो यार हमारे पास में बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं, gold, silver, nitrogen, phosphorus, calcium. सबसे ज्यादा मेलेबल एलिमेंट कौन सा है, उसका परमाणु क्रमांक आपको बताना है। मेलेबल का मतलब क्या है, जिसको ठोक कर आप शीट में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे आप लोगों को पता है गोल्ड की मेलेबिलिटी सबसे अच्छी होती है सोने की। क्यों? क्योंकि सोने को जब आप लोग ठोकोगे ना ऊपर से तो ये आराम से शीट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो बेसिकली आप लोगों को तत्व तो पता पड़ गया गोल्ड, लेकिन इसका परमाणु क्रमांक क्या है दोस्तों? इसका परमाणु क्रमांक है 79। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या आप लोग जान बता सकते हो 80 परमाणु क्रमांक किसका होता है? बिल्कुल सर 80 मैं जानता हूं, मरकरी का होता है, पारे का होता है। क्या आप लोग जानते हो इस पारे की क्या विशेषता है? सर पारा एक मेटल है, धातु है, जितने भी धातु है वो ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, बट पारा यानी मरकरी इकलौता ऐसा धातु है जो तरल अवस्था में पाया जाता है। क्या आप लोग मुझे बता सकते हो 35 परमाणु क्रमांक किसका होता है? बिल्कुल सर बता सकता हूं, 35 होता है ब्रोमीन का। ब्रोमीन की क्या विशेषता है? सर ब्रोमीन एक अधातु है और जितने भी अधातु होते हैं ना वो आप लोगों को ठोस अवस्था में मिलेंगे या गैस अवस्था में मिलेंगे। इकलौता ऐसा अधातु ब्रोमीन है जो कि आपका तरल अवस्था में पाया जाता है। क्लियर है क्या? ठीक है, तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। ये बैठा आप लोगों का गोल्ड, जिसका सिंबल एयू होता है। कारण क्या है? क्योंकि इसका लैटिन नेम होता है ऑरम और इसका परमाणु क्रमांक होता है 79। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर बताएंगे। बहुत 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 अच्छा क्वेश्चन है, बताओ दोस्तों। बोला जा रहा है the mode of nutrition in fungi, जो कवक होते हैं वो खाना कैसे खाते हैं, उनमें पोषण का तरीका कौन सा है? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से आप लोग बताइए। तो आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, जितने भी जीव होते हैं ना, कुछ जीव ऐसे होते हैं जो अपना भोजन खुद बना लेते हैं, जैसे प्लांट है अपना भोजन खुद बना लेते हैं, है ना, फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया से। तो ऐसे जीव को आप लोग बोलते हो ऑटोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ का मतलब स्वपोषी, यार वो अपना भोजन खुद बना रहे हैं। क्या हम अपना भोजन खुद बनाते हैं क्या? हाँ सर मैं तो बना लेता हूं किचन में जाके। अरे लेकिन आप लोगों को आटा चाहिए ना, सब्जी चाहिए ना, उसके लिए आप लोगों को प्लांट्स पे डिपेंड रहना पड़ेगा। दूध चाहिए ना, इसके लिए आपको एनिमल में डिपेंड रहना पड़ेगा। तो कुछ जीव होते हैं जो अपने भोजन के लिए दूसरे पे डिपेंडेंट रहते हैं, तो उनको आप लोग बोलते हैं हेट्रोट्रॉफ और हिंदी में बोलते हैं विषम पोषी। समझ में आ गया क्या? विषम पोषी इनको बोला जाता है। अब दोस्तों विषम पोषी भी तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के होते हैं। एक तो होता है होलोजोइक।
होलोजोइक। सर ये होलोजोइक क्या होता है? जैसे कुछ जीव होते हैं जो भोजन को खाते हैं, फिर उनका पाचन होता है, फिर जो काम की चीजें होती है वो उन, हम उनकी बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाती है, अवशोषित हो जाती है। जो काम की चीजें नहीं होती वो बॉडी से बाहर निकल जाती है। तो अगर ये पूरी पूरे प्रोसेस हो रहा है ना, तो इस प्रकार के पोषण को आप लोग बोलेंगे होलोजोइक। तो हमारे में क्या ऐसा ही होता है क्या? बिल्कुल। तो सर इसका एग्जाम्पल हो जाएगा ह्यूमन। दोस्तों विषमपोषी का दूसरा प्रकार है सेप्रोफाइट, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं मृतपोषी। मृतपोषी आप लोग किसको बोलोगे? जो डेड यानी मृत चीजों पर निर्भर रहता है। जैसे मान लो आप लोग कवक को देखोगे ना, पेड़ से मान लो कुछ पत्ती गिर गई, अब वो डेड है ना, तो पत्ती को खा रहे हैं वो कवक। तो जो डेड चीजों पर निर्भर रहता है उसको बोलते हो सेप्रोफाइट यानी मृतपोषी। एक होता है दोस्तों पैरासाइट, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं परजीवी। तो कुछ जीव ऐसे होते हैं जो किसी दूसरे लिविंग बॉडी में से जाकर खाना खींचते हैं, तो उसको आप लोग बोलते हैं परजीवी। तो जितने भी आप लोगों के कवक होते हैं मैक्सिमम क्या कैसे होते हैं, सारे के सारे सेप्रोफाइट होते हैं, मृतपोषी होते हैं। लेकिन कुछ कवक ऐसे होते हैं जो पैरासिटिक नेचर यानी परजीवी होते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? सेप्रोफाइटिक और पैरासिटिक, ऑप्शन नंबर ए। लेकिन अगर एक ही चुनना पड़ता तब आप लोग आंसर ये देते, क्योंकि मैक्सिमम जितने भी कवक होते हैं वो मृतपोषी ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके, जल्दी से बताओ। दोस्तों जब आप लोग जल में, पानी में थोड़ी मात्रा में अम्ल मिला रहे हो तो क्या कौन कौन सी घटना होगी? चार आप लोगों को ऑप्शन दी, मतलब चार आप लोगों को चीजें बताई गई है। अब आप लोगों को इन ऑप्शन में से चुनना है कि कौन कौन सी चीज होगी। आराम से करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आंसर आ रहे हैं, मैं देखता हूं। मोहित, हिमेश, संजय, नीरज, अजहर, दुर्गेश, खुशबू, आशीष, विकास, मिस्टर सोनी, महेश, नाज, दीपक। अरे भैया खतरनाक कमेंट आ रहे हैं। तो चलो देखते हैं। दोस्तों जल में थोड़ी मात्रा में अम्ल मिलाया जाता है तो क्या होता है, चलो सर समझते हैं, लेकिन इससे पहले मैं एक छोटी सी बात बता दूं। बताओ ना सर, जब आप लोग एसिड यानी अम्ल की अभिक्रिया बेस से करवाओगे यानी क्षार से करवाओगे तो क्या बनता है? सॉल्ट बनता है, जिसे आप लोग हिंदी में लवण बोलते हैं, साथ में पानी बनता है। क्या मैं सही बोल रहा हूं? क्या क्या मैं सही बोल रहा हूं? तो दोस्तों सॉल्ट का फॉर्मेशन, लवण का निर्माण कब होता है? जब अम्ल की अभिक्रिया क्षार से होती है। लेकिन आपने अम्ल की अभिक्रिया किससे करवाई है? पानी से करवाई है। पानी कोई क्षार थोड़ी है। तो कुल मिला के देखो आपने जल में थोड़ी मात्रा में अम्ल मिलाया, यानी जल और अम्ल को मिलाया है। अगर अम्ल और क्षार को मिलाते तब सॉल्ट बन जाता। तो सर यहां पर सॉल्ट नहीं बन रहा, तो इस वाले ऑप्शन को तो मैं हटा दूं क्या? सॉल्ट फॉर्मेशन इसको हटा दो, ठीक है।
दोस्तों जब अम्ल और क्षार अभिक्रिया करते हैं तो इस प्रकार की रिएक्शन को बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन यानी उदासीनीकरण। तो क्या यहां पर उदासीनीकरण हो रहा है क्या? नहीं सर, उदासीनीकरण तब होता जब आप लोग जल, ये अम्ल में क्षार मिलाते हैं, ये क्षार में अम्ल मिलाते हैं, आप तो जल और अम्ल को मिला रहे हो, तो नहीं सर यहां पर उदा, उदासीनीकरण नहीं होगा। तो वन और थ्री आपको सेलेक्ट करना है, करेक्ट आंसर आप लोगों का कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बाकी इसको मैं एक्सप्लेनेशन भी कर देता हूं, आयनाइजेशन कैसे हो रहा है। आपको पता है जब भी किसी अम्ल को आप लोग पानी में डालते हो तो वो हाइड्रोजन आयन का त्याग करता है। जैसे एक अम्ल का मैंने एग्जांपल ले लिया हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जब आप लोग इसको पानी में डालेंगे तो ये हाइड्रोजन आयन का त्याग करेगा, H प्लस और Cl माइनस में टूट जाएगा ये। तो जब किसी पे आवेश होता है इसको बोलते हैं आयन। तो आयन बना रहा है ना, ये आयन बना रहा है ना, यानी यहां पर आयन का फॉर्मेशन हो रहा है, तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं आयनाइजेशन यानी आयनीकरण। दोस्तों क्या डाइल्यूशन हो रहा है क्या? डाइल्यूशन का मतलब है पतला करना। यार अम्ल और पानी को मिला रहे हो, पानी नहीं मिलाते तो अम्ल गाढ़ा होता, पानी मिला दिया तो डाइल्यूट हो गया ना, तनु हो गया ना, तो इस प्रक्रिया को डाइल्यूशन भी बोलेंगे। ठीक है, क्या समझ में आ गया क्या? थम्स अप करके और लाइक करके बता दो यार। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे जल्दी से बताइए, जल्दी से। निम्नलिखित से इनमें से किससे पीएच पेपर का रंग हरा नीला हो जाएगा? आ, सर जो ये पीएच पेपर है उसका रंग ग्रीनिश ब्लू किससे हो जाएगा, ये आप लोगों को बताना है। तो अगर मैं बात करूं बेसिक नेचर का होता, क्षारीय प्रकृति का होता तो नीले रंग का होता, अम्लीय प्रकृति का होता तो इस पेपर का रंग रेड हो जाता, लाल हो जाता। बट ग्रीनिश ब्लू कब होगा? जब क्षारीय प्रकृति का तो है बट बहुत ज्यादा क्षारीय नहीं है, क्योंकि क्षार भी तो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है दुर्बल क्षार यानी वीक बेस, एक होता है स्ट्रॉन्ग बेस यानी प्रबल क्षार। तो कुल मिला के कोई ऐसी चीज से पीएच पेपर का रंग ग्रीनिश ब्लू होगा, हरा नीला होगा, जो थोड़ा दुर्बल क्षार हो। ठीक है, लेमन जूस, नींबू का रस में तो ये तो अम्लीय प्रकृति का होता है, ये तो होगा नहीं। सिरका जो होता है, विनेगर जो होता है, उसमें एसिटिक एसिड पाया जाता है, ये भी अम्लीय प्रकृति का होता है, नहीं होगा। कॉमन सॉल्ट किसे बोलते हैं? सोडियम क्लोराइड को कॉमन सॉल्ट बोलते हैं, जो कि क्या होता है, उदासीन प्रकृति का होता है, तो ये भी नहीं होगा। एक ही ऑप्शन बचा। अब दोस्तों ये एंटासिड क्या होता है, पहले मेरी बात को समझिए। जब हमारे पेट में अम्ल की मात्रा बहुत ज्यादा हो जाती है, एसिडिटी बहुत ज्यादा हो जाएगी, तो आप लोग इस प्रभाव को कम करने के लिए कुछ दवाइयां लेते हो, उसे ही आप लोग बोलते हो एंटासिड, या फिर ऐसे आपके पदार्थ जो एसिड के इफेक्ट को कम करे उसको आप लोग बोलोगे एंटासिड। तो सर हम कौन कौन से ले सकते हैं? जो आप जो लेते हो ना, वो दो दो का सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है, एक तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और एक एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। दोस्तों एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड में यहां पर तीन आएगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में दो आएगा, ध्यान रखिएगा। इस बार के एनटीपीसी सीबीटी वन में आपसे यह भी पूछा गया मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का दूसरा नाम क्या है, तो इसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोलते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोलते हैं। याद रह जाएगा क्या? बिल्कुल रह जाएगा सर। चलो आगे, चलो बताओ, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायरल रोग नहीं है? मतलब ऐसा कौन सी डिजीज है, ऐसा कौन सा रोग है जो वायरस से नहीं होता? क्योंकि वायरस से होने वाले रोग को ही हम लोग वायरल रोग बोलते हैं। बताओ जल्दी से बताओ। चलो सर समझते हैं एक एक करके, आंसर आ रहे हैं यार, देखते हैं क्या बात है, सभी के आंसर आ रहे हैं। देखो दोस्तों, डेंगू जो डिजीज है वो किससे होती है सर? ये वायरस की वजह से होती है, यानी ये तो एक वायरल रोग है। एड्स जो डिजीज है वो भी वायरस की वजह से होती है, आपको पता है ना, एचआईवी वायरस की वजह से ही एड्स होता है, यानी सर ये भी वायरल डिजीज है। इन्फ्लुएंजा है, ये भी वायरस की वजह से होती है, यानी ये भी वायरल डिजीज है। दोस्तों टाइफाइड जो डिजीज है वो एक बैक्टीरिया की वजह से होती है, एक जीवाणु की वजह से होती है, तो ये वायरल डिजीज नहीं है, एक बैक्टीरियल डिजीज है। क्या आप लोग मुझे से, मुझे इसके बैक्टीरिया का नाम बता सकते हो? बिल्कुल बता सकता हूं ना। इसके बैक्टीरिया का नाम है साल्मोनेला टाइफी, इसके बैक्टीरिया का नाम है। दोस्तों मुझे एक चीज बताओ, ये बैक्टीरिया आपकी बॉडी में एंटर कैसे करता है? कोई मच्छर की वजह से एंटर करता है क्या? नहीं सर, अगर हम लोग गंदा पानी या गंदा खाना खाते हो ना, मतलब बाहर दूषित जल या भोजन का सेवन करते हैं ना, तो ये जो बैक्टीरिया होते हैं ना दूषित जल में काफी पनपते हैं। तो आपने मान लीजिए खुले में रखा हुआ पानी पी लिया, तो हो सकता है उस पानी में वो बैक्टीरिया हो तो आपकी बॉडी में एंटर कर जाएंगे, आपको बीमार कर देंगे। इस बीमारी का नाम ही टाइफॉइड है, ठीक है। तो दूषित जल से बेसिकली ये फैलता है, दूषित जल एवं भोजन से, दूषित जल एवं भोजन से। दोस्तों डेंगू जिससे होता है उस वायरस का नाम क्या है? उस वायरस का नाम सर डेंगू वायरस ही है। सर वो हमारी बॉडी में एंटर कैसे करता है? एक मच्छर है जिसका नाम है एडिज मच्छर। तो अगर मान लीजिए एडिज मच्छर संक्रमित है उस वायरस से, और अगर एडिज मच्छर ने आपको काट लिया तो उसकी बॉडी से वायरस आपकी बॉडी में आ जाएगा और आपको क्या हो जाएगी? डिजीज हो जाएगी। चलिए आगे आ जाओ, आ जाओ, आंसर बताइए। The weight of an object, किसी वस्तु का भार क्या होगा? दोस्तों किसी वस्तु का भार क्या होता है सर? एम द्रव्यमान की वस्तु होती है ना, अगर आप लोग उसको छोड़ोगे ना तो देखो नीचे आ रही है, तो नीचे आ रही है इसका मतलब इस पे कोई ना कोई फोर्स लग रहा है, तो नीचे की ओर जो फोर्स लगता है उसे ही हम लोग उस वस्तु का भार यानी वेट बोलते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है एम इंटू जी, द्रव्यमान गुना गुरुत्वीय त्वरण। अब दोस्तों आपको पता है गुरुत्वीय त्वरण का मान जो होता है वो चंद्रमा पर कम होता है पृथ्वी के मुकाबले, बट्टे छह ही होता है चंद्रमा पर। तो अगर ये मान कम होगा तो ये पूरा का पूरा मान कम होगा ही नहीं होगा, यानी चंद्रमा पर, मून पर जो भार होगा वो क्या होगा? कम होगा। पृथ्वी पर क्या होगा? ज्यादा होगा। ठीक, ठीक है, तो किसी वस्तु का भार क्या होगा? Greater on earth and lesser on moon, पृथ्वी पर अधिक और चंद्रमा पर कम, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। लेकिन ध्यान रखना, जैसे इस बार एनटीपीसी सीबीटी वन science में क्वेश्चन पूछा गया था क्या कि किसी वस्तु का द्रव्यमान अर्थ पर, पृथ्वी पर 60 किलोग्राम है, चंद्रमा पर उस वस्तु का द्रव्यमान कितना होगा? आप लोगों को ऑप्शन में 60 केजी दिया हुआ था, ऑप्शन में 10 केजी दिया हुआ था। बहुत जने रट रखे थे कि चंद्रमा पर बट्टे छह हो जाता है, 60 का बट्टे छह दस, आप कूदे ऐसे, एग्जामिनर कूदा ऐसे। दोस्तों द्रव्यमान में परिवर्तन नहीं होता, ये वाली जो चीज है ना, इस वाली चीज में चेंज नहीं होता, केवल इस वाली चीज में होता है। तो द्रव्यमान चाहे चंद्रमा पर जाओ चाहे कहीं पर भी जाओ, किसी भी वस्तु का द्रव्यमान चेंज नहीं होगा। अगर ये यहां पर एक किलोग्राम की, मैं चंद्रमा पर जाऊंगा तब भी एक किलोग्राम की रहेगी, ठीक है। चलिए आंसर बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ। वर्ग 16 के तत्व क्या कहलाते हैं? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए, बताइए। देखो आप लोगों को पता है पीरियोडिक टेबल यानी जो आवर्त सारणी है उसमें जो वर्टिकल लाइंस होती है इसे आप लोग बोलते हैं ग्रुप यानी वर्ग। टोटल कितने वर्ग होते हैं? 18 वर्ग होते हैं। तो यह जो सोलहवां वर्ग जो है ना, जैसे मान लो ये अट्ठारहवां है, मान लीजिए सत्रहवां है, ये सोलहवां है, तो सोलहवें वाले को क्या बोलोगे क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। देखो कुल मिला के बात हो रही है सोलहवें वर्ग में, जिसमें कौन कौन आते हैं सर? जिसमें आते हैं ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम। देखो इन दो पे ही मैं ज्यादा अभी ध्यान दूंगा, कारण क्या अभी मैं आपको बताता हूं। तो सोलहवें वर्ग में जो इस सोलहवें ग्रुप को आप लोग क्या बोलते हो, क्या बोलते हैं जल्दी से बताओ? चालकोजन बोलते हैं, बहुत बढ़िया। तो चालकोजन बोलते हैं। सर इसको चालकोजन बोलते क्यों हैं पहले ये बताओ दोस्तों। चालकोजन जो ये वर्ड है, जो ये शब्द है, इसका मतलब होता है और फॉर्मेशन। सर और फॉर्मेशन का मतलब, और फॉर्मेशन का मतलब है अयस्क का निर्माण या अयस्क निर्माण। सर ये अयस्क क्या होता है ध्यान से समझिए, जितनी भी मेटल्स होती है, देखो हम लोगों को मेटल्स की जरूरत है। सर क्यों जरूरत है? अरे आपके घर में बर्तन होते हैं वो एल्यूमिनियम के तो होते हैं, तो बर्तन तभी तो बना पाएंगे हम लोग जब एल्यूमिनियम होगा हमारे पास में। जो आप लोग गले में जो सोने की चैन पहन रखे हो तभी तो पहन पाओगे जब सोना होगा। तो मेटल हमारे पास, मेटल हमारे लिए बहुत जरूरी है। बट प्रॉब्लम यह है दोस्तों, जितनी भी मेटल होती है ना वो प्योर स्टेट में पाई नहीं जाती। जैसे फॉर एग्जांपल कैल्शियम आपको चाहिए जो कि एक मेटल है, तो ऐसा नहीं है कैल्शियम आपको पहाड़ों पे जाओगे रखी हुई मिल जाएगी। कैल्शियम या तो अपने ऑक्साइड स्टेट में मिलेगा या कैल्शियम कार्बोनेट के स्टेट में मिलेगा। सेम चीज आयरन की बात करें, आयरन या तो ऑक्साइड स्टेट में मिलेगा या सल्फाइड स्टेट में मिलेगा। तो बेसिकली इनको आप लोग क्या बोलोगे, और बोलोगे, अयस्क बोलोगे, क्योंकि इससे हम लोग मेटल निकाल पा रहे हैं। तो दोस्तों जितने भी आप लोगों के और होते हैं, अयस्क होते हैं, वो सबसे ज्यादा किससे बनते हैं? देखो ऑक्सीजन से, सल्फर से, ऑक्सीजन से, तो इनसे सबसे ज्यादा अयस्क बनते हैं। इसीलिए हम लोग इस सोलहवें वर्ग के तत्व को क्या बोल रहे हैं, चालकोजन बोल रहे हैं। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। दोस्तों हेलोजन किसको बोलते हैं? सर सत्रहवें वर्ग के सदस्य को हम लोग हेलोजन बोलते हैं। लेकिन यार ये तो सबको आता है, ये तो सबको आता है, मुझे इसके बारे में बताओ।
ये नहीं आता आपको, ये आता भी तो होगा, बहुत कम लोगों को आता होगा, जिनको नहीं आता वो आप लोग सीख, सीख जाएंगे। ये पीनिकोजन्स किसे बोलते हैं? पीनिकोजन्स किसको बोलते हैं? तो दोस्तों ये जो पंद्रहवें वर्ग में जितने भी आप लोगों के तत्व आ रहे हैं, नाना पाटेकर असरानी सब बीमार, सब छोड़ो, इसको बोलते हैं नाइट्रोजन फैमिली, नाइट्रोजन परिवार, क्योंकि इस परिवार का मुख्य सदस्य क्या है? नाइट्रोजन है, तो इसको पूरे को हम लोग नाइट्रोजन फैमिली बोल देंगे। कहानी क्लियर है क्या दोस्तों? इसको बोला जाता है पीनिकोजन। अब क्यों बोला जाता है कौन बताएगा? क्योंकि दोस्तों इस पीनिकोजन वर्ड का मतलब होता है आ, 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 घोटू, हिंदी में घोटू और इंग्लिश में चौक। चौक मतलब बोलते हैं मेरा गला चौक हो रहा है यार, तो हम जीवित रह पाएंगे नहीं रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे ना। तो यार दोस्तों ये नाइट्रोजन गैस में ऐसी एबिलिटी है कि अगर इस रूम में ऑक्सीजन गैस नहीं हो, केवल नाइट्रोजन गैस हो ना, तो नाइट्रोजन गैस एक थोड़ा सा पॉइजनस तो नहीं बोलूंगा मैं, लेकिन आप लोग को सांस लेने में बहुत दिक्कत आएगी, आपका गला है ना घुट जाएगा, तो हमारी डेथ हो सकती है। इसीलिए इस पंद्रहवें वर्ग को हम लोग क्या बोलते हैं? पीनिकोजन के नाम से भी जानते हैं। याद रह जाएगा। चलिए आंसर बताएंगे, जल्दी से बताओ। और यार दोस्तों बिल्कुल टेन के पर पहुंचा है, ये आप ही की जिम्मेदारी है, आप ही का परिवार है science Magnet, ठीक है। तो आप लोगों के लिए पूरी मेहनत हो रही है, बस अच्छे से पढ़ाई करो, आपको कुछ मत करो, है ना। अगर आप लोग पढ़ाई कर रहे हो सिलेक्शन से यार कौन रोकेगा? तो जब पढ़ने वाले बच्चों का नहीं होगा तो क्या बिना पढ़ने वालों का होगा क्या? तो आप लोग मेहनत कर रहे हो, हंड्रेड परसेंट होगा, बस रेगुलरिटी मेंटेन करिए, ठीक है। कुछ बच्चे होते हैं आज आएंगे, कल आएंगे, परसों आएंगे, चार दिन आएंगे, फिर गायब। तो आप लोगों को परसिस्टेंस दिखाना पड़ेगा, लगे रहना पड़ेगा, तभी आपका सिलेक्शन होगा और आराम से होगा। चलो, प्लस लेंस का उपयोग किसमें किया जाता है? सर ये प्लस लेंस तो मैंने पहली बार सुना है। दोस्तों जो कॉन्वेक्स लेंस होता है ना, यानी जो उत्तल लेंस होता है ना, उसकी पावर क्या होती है? पॉजिटिव होती है। जबकि कॉनकेव यानी अवतल वालों की जो पावर होती है वो क्या होती है? नेगेटिव होती है। तो उसकी पावर पॉजिटिव है, इसीलिए हम लोग इसको प्लस लेंस के नाम से जानते हैं, इसको हम लोग नेगेटिव लेंस के नाम से जानते हैं। तो बताइए कॉन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल कब करते हो? बताओ। उत्तल का। सर जब किसी व्यक्ति को दूर दूर दृष्टि दोष होता है ना, हाइपरमेट्रोपिया होता है, तब हम लोग करते हैं कॉन्वेक्स का यूज। और जब किसी व्यक्ति को मायोपिया होता है, मायोपिया यानी निकट दृष्टि दोष, तब हम लोग करते हैं अवतल का यानी कॉनकेव का। तो पॉजिटिव के बारे में पूछा जा रहा है, तो कब करेंगे? जब किसी व्यक्ति को दूर दृष्टि दोष हो, फार साइटनेस हो, लॉन्ग साइटनेस हो, हाइपरमेट्रोपिया भी इसको बोलते हैं। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है क्या? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे।
ऊन उद्योग में छटाई करता, दोस्तों छटाई करता किसको बोलते हैं? जैसे मैं एक बार आपको इमेज दिखा दूं, जैसे आप लोगों को पता है कि ये जो ऊन आप लोगों को मिलती है तो उसको जब आप काटोगे उसकी छटाई होती है ना, उसकी सॉर्टिंग होती है। देखो यहां पर क्या हो रही है, उसकी छटाई हो रही है। तो आप लोगों को बोला जा रहा है कि ये जो ऊन उद्योग है यानी ये जो वूल इंडस्ट्री है, ठीक है, वूल इंडस्ट्री, इसमें जो छटाई करता होता है ना वो कभी-कभी डैश नामक जीवाणु से संक्रमित हो जाते हैं। कभी-कभी उनको इंफेक्शन हो जाता है एक बैक्टीरिया की वजह से, उसका नाम बताना है। और दोस्तों इस बैक्टीरिया के कारण सॉर्टर डिजीज है ना, मतलब वो बैक्टीरिया जब आपकी बॉडी में आ जाएगा, जब आपको उससे इंफेक्शन हो जाएगा तो जो डिजीज होगी उसको सॉर्टर डिजीज बोलते हैं। और ये काफी घातक यानी खतरनाक रोग है, ऐसे छोटा मोटा रोग नहीं है। तो उस बैक्टीरिया का नाम आप लोगों को बताना है, चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं। तो दोस्तों उस बैक्टीरिया का नाम है एंथ्रेसिस, ऑप्शन नंबर डी। सर थोड़ा सा समझाइए इसके बारे में, अभी मैं आप लोगों को समझाता हूं। दोस्तों पहली बात मैंने आपको बताया ना कि ये जो ऊन की जब छटाई होती है, जब इसकी शॉर्टिंग होती है, तो यार इनमें ऊन में कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो हो सकता है इनकी बॉडी में एंटर कर जाए। तो इनकी बॉडी में जब एंटर कर जाएंगे तो इनको जो डिजीज होती है इसको बोलते हैं सॉर्टर डिजीज, जिसको एंथ्रेक्स के नाम से भी जानते हैं। इस डिजीज यानी इस रोग का दूसरा नाम है एंथ्रेक्स। लेकिन ये जो डिजीज जिस बैक्टीरिया, जिस जीवाणु की वजह से होती है, देखो it is caused by the bacteria Bacillus anthracis, मतलब उस बैक्टीरिया का नाम क्या है, एंथ्रेसिस है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार, जल्दी से बता दो। चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति किस उपकरण द्वारा निर्धारित करी जाती है? अब ये चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है दोस्तों, कोई भी मैग्नेट होती है ना, कोई भी चुंबक होता है, इसके चारों ओर कुछ मैग्नेटिक फील्ड होता है, चुंबकीय क्षेत्र होता है। सर आपको कैसे पता पड़ा? दोस्तों एक लोहे का टुकड़ा लेकर आओ, देखो उस पर कैसे फोर्स लगेगा, यानी इसके चारों ओर कुछ फील्ड है, कुछ क्षेत्र है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए मैग्नेटिक फील्ड को अगर मुझे मेजर करना है तो इसके लिए कौन से मात्रक का इस्तेमाल किया जाता है? इसके लिए टेस्ला का इस्तेमाल किया जाता है। मैग्नेटिक फील्ड का एसआई मात्रक होता है टेस्ला। सीजीएस मात्रक क्या होता है? गॉस होता है। चलिए सर समझ में आ गई। अब आप मुझे बताइए, मुझे चेक करना है कि कहीं पर मैग्नेटिक फील्ड है या नहीं है, तो आप क्या करो, सिंपल सी बात, देखो ये ओरेस्टोड साहब का एक्सपेरिमेंट मैं बता रहा हूं। जैसे मान लो दोस्तों ये वायर है, अगर किसी वायर में जब कोई करंट फ्लो होती है ना तो ये किसकी तरह ट्रीट करता है? अगर किसी वायर में करंट फ्लो हो रही है तो ये एक मैग्नेट यानी एक चुंबक की भांति व्यवहार करता है। और अगर चुंबक है तो इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र भी होगा, मैग्नेटिक फील्ड भी होगा। इस बात का पता कैसे लगा सकते हो दोस्तों? एक मैंने निडल रख दी, एक सुई रख दी है, किसकी? मैग्नेट की। तो अगर इसमें डिफ्लेक्शन हो रहा है इसका मतलब इसके चारों ओर कुछ मैग्नेटिक फील्ड है। तो मैग्नेटिक फील्ड का पता आप लोग किससे लगाते हो? मैग्नेटिक नीडल से लगाते हो, चुंबकीय सुई से लगाते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताएं।
चुंबक के अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं की दिशा बतानी है आपको। ओहो हो हो, जल्दी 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 सर, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल आपके लिए सिंपल है, चलो जल्दी से कर देते हैं। ये मैग्नेट है, मैग्नेट के दो पोल होते हैं, एक नॉर्थ पोल यानी उत्तरी ध्रुव, एक साउथ पोल यानी दक्षिण ध्रुव। तो दोस्तों नॉर्थ पोल से कुछ लाइंस निकलती है, कुछ रेखाएं निकलती है जिसको बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यानी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं। नॉर्थ पोल से निकलती है और कहां पर जाती है, साउथ पोल में जाती है। तो अगर आप लोगों से पूछे बाहर दिशाएं कहां पर है, तो बाहर नॉर्थ से साउथ है, उत्तर से दक्षिण है, लेकिन अंदर साउथ से नॉर्थ है, है ना, ऐसे घूम के ऐसे आती है। तो अंदर क्या है, साउथ टू नॉर्थ है, अंदर ही पूछा जा रहा है। करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और दोस्तों एक चीज आप लोग समझिए, आप लोग बोलेंगे कि सर मेरे घर में मैग्नेट है, चुंबक है। मैंने बोला अच्छा आगे बताइए। सर उसके चारों ओर मुझे ऐसी लाइंस तो दिखती ही नहीं है। दोस्तों ये वाली लाइंस रियल में होती ही नहीं है, जस्ट ये इमेजिनरी लाइंस है, काल्पनिक रेखा है। तो सर इसको बताया क्यों है? दोस्तों ये वाली लाइंस बस इसलिए बनाई जाती है ये दिखाने के लिए कि मैग्नेट के चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड है। अगर मान लो कोई मैग्नेट है, यहां पर मैंने कुछ लाइन ही नहीं बना रखी, इसका मतलब क्या है कि यहां पर कुछ मैग्नेटिक फील्ड यानी चुंबकीय क्षेत्र नहीं है। जस्ट एक मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाने के लिए कुछ हम लोग रेखाएं बनाते हैं, काल्पनिक रेखाएं बनाते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन, चुंबकीय क्षेत्र रेखा। ठीक है, चलिए तो देखो बाहर से अगर हम लोग बात करें, देखो बाहर से नॉर्थ से साउथ है, बाहर नॉर्थ से साउथ है, बट अंदर साउथ से नॉर्थ होगी, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत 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 अच्छा क्वेश्चन। मोहम्मद जी बोल रहे हैं, मोहम्मद आमिर पता नहीं क्या नाम है, देख रहा है विनोद science में कितना दही होता है दिमाग का। हाँ दिमाग का दही उनका होता है जो क्लास में पढ़ते नहीं, विनोद विनोद करते रहते हैं। ठीक है, तो पढ़ लो इधर, क्या देखा है विनोद, तो कुछ भी नहीं होगा, विनोद विनोद धरा रह जाएगा। ये ये दो चार कमेंट करके अपने आप को ही समझते हो, देखो मैंने बाकी को हंसा दिया, हा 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 हा, तो जब रिजल्ट आएगा ना तब वो आपके रिजल्ट पे हंसेंगे, हा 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 हमको हंसा रहा था, खुद हंस लिया। तो भैया पढ़ाई कर लो, क्या विनोद फिनोद फालतू की बातें करते रहते हो। ठीक है, आ जाओ। रो, इस सिंबल को बोलते हैं रो। जैसे भैया इस सिंबल को बोलते हैं थीटा, इस सिंबल को बोलते हैं लैम्डा, वैसे ही इस सिंबल को बोलते हैं रो। तो कोई एक पदार्थ है जिससे आपने एल लंबाई का एक तार बनाया है। अब वो पदार्थ कुछ भी हो सकता है, सिल्वर भी हो सकता है, कॉपर भी हो सकता है, लोहे का भी तार हो सकता है। ठीक है, तो आपने एक तार बना दिया किसी पदार्थ का, इस तार की लंबाई आपको कितनी दी हुई है, एल दी हुई है। ठीक है दोस्तों, तार आपने जिस पदार्थ का बनाया है उसकी प्रतिरोधकता आप लोगों को दी हुई है रो। कुछ भी मान लो, एक्स मान लो, वाई मान लो, जेड मान लो, ठीक है।
अब आप लोगों को बोला जा रहा है कि यार आपने इस तार को क्या कर दिया, cut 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 दो भागों में बांट दिया, तो बताइए इस लेफ्ट वाले भाग की प्रतिरोधकता क्या होगी? दोस्तों प्रतिरोधकता उतनी ही होगी जितनी पहले थी। सर इसका कारण क्या है? क्योंकि दोस्तों हर पदार्थ की एक फिक्स प्रतिरोधकता होती है। सिल्वर की जो है वो फिक्स रहेगी, आप चाहे सिल्वर का छोटा सा तार लो चाहे बड़ा तार लो। कॉपर की कोई प्रतिरोधकता होगी तो उतनी रहेगी, चाहे बड़ा तार लो छोटा लो। तो अगर आप लोग काट भी दोगे ना तो प्रतिरोधकता में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। प्रतिरोधकता केवल दो चीज पे डिपेंड करती है, एक तो पदार्थ पर, जैसे सिल्वर की लोगे, सिल्वर का वायर लोगे तो अलग प्रतिरोधकता होगी, कॉपर का लोगे तो अलग होगी, और एक टेम्परेचर पे। बस आपने यहाँ पर काट के लंबाई चौड़ाई चेंज करी है तो इससे प्रतिरोधकता में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा, इसकी भी उतनी रहेगी, इसकी भी उतनी रहेगी। Correct answer option number A हो जाएगा। चलिए इसका आंसर बताएंगे। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत अच्छा है, एएलपी का क्वेश्चन है ये, ठीक है। और आपको पता है group d में काफी न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, तो ये कुछ भी न्यूमेरिकल नहीं है, मुझे पूरी उम्मीद है आप लोग आसानी से बना लोगे। चिन्नी से गणित लग रही है और कुछ भी नहीं लग रहा। चलो मैं कोशिश करता हूं, मैं आपकी थोड़ी सी हेल्प करता हूं, बाकी हेल्प आप मेरी करोगे। देखो, एक लड़की 60 सेंटीमीटर लंबाई, 40 सेंटीमीटर चौड़ाई और 20 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बॉक्स पर तीन तरीके से खड़ी होती है। चलो पहले ये बॉक्स बना लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। एक बॉक्स मैंने बना लेता हूं मैं, ये एक मैंने बॉक्स बना लिया। दोस्तों इस बॉक्स की लंबाई कितनी दी हुई है आप लोगों को? सर इस बॉक्स की लंबाई दी हुई है मुझे 60 सेंटीमीटर, ठीक है सर, ठीक है सर। और चौड़ाई कितनी दी हुई है? चौड़ाई दी हुई है सर 40 सेंटीमीटर, ठीक है। और आपको ऊंचाई कितनी दी हुई है? ऊंचाई कौन बताएगा? ऊंचाई सर, ऊंचाई दी हुई है 20 सेंटीमीटर, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। अब इसका अभी जब मैंने इसको ऐसे रख रखा है तो इस वाले केस में बेस कौन सा है, आधार कौन सा है, ये वाला है। कभी आप लोग ऐसे रख सकते हो, कभी ऐसे रख सकते हो, है ना, वो आप पे, आपके ऊपर है, ठीक है। अब मान लेते हैं इस बॉक्स पे क्या खड़ी है, एक लड़की खड़ी है। दोस्तों लड़की का भी कोई ना कोई वेट होगा, भार होगा। भार क्या है, एक प्रकार का फोर्स ही तो है जो नीचे की ओर लगता है, जो नीचे की ओर लगता है, ठीक है। तो प्रेशर क्या होता है? प्रेशर होता है सर फोर्स बटे एरिया। तो यार इस लड़की का द्वारा जो लगाया गया नीचे की ओर फोर्स है वो तो फिक्स है, क्योंकि आप लड़की तो चेंज नहीं कर रहे, लड़की का एक फिक्स द्रव्यमान है, ठीक है। दोस्तों एरिया अगर कम होगा ना, एरिया अगर कम होगा ना, एरिया अगर कम होगा तो प्रेशर का मान क्या होगा, ज्यादा होगा। तो एरिया कम कब होगा, जब आप लोग बेस 60 इंटू चालीस से बनाएंगे तब आप लोगों का बेस कम होगा, या जब मान लो डब्बा आप लोग ऐसे कर दो, उल्टा कर दो, यानी 40 इंटू बीस से बनाओ तब आपका प्रेशर ज्यादा होगा, या आ, ऐसे कर लो साठ इंटू बीस से होगा। तो एरिया कम कब कब होगा? देखो यहां पर क्या रहा है, छह इंटू चार चौबीस सौ, यहां पर चार इंटू दो आठ, आठ सौ, छह दूनी, सबसे कम कब आ रहा है यार? मेरे हिसाब से तो सबसे कम आ रहा है यहां पर चालीस चौड़ाई और बीस ऊंचाई। तो जब चौड़ाई और ऊंचाई से आप लोग आधार बनाओगे, व्हेन चौड़ाई और ऊंचाई आधार बनाते हैं, तब इस वाले केस में प्रेशर ज्यादा होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है क्या? चलो इसका आंसर बताएंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे। इनमें से संवहनी पौधों को चुने। अब सर ये संवहनी पौधे कौन से कौन से होते हैं? ऐसे आप लोगों के प्लांट जिनमें जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं, जिनमें जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं उसको आप लोग बोलते हो वेस्कुलर प्लांट। सर ये जाइलम क्या होता है? जाइलम एक प्रकार का टिश्यू है। सर इस टिश्यू यानी उत्तक का काम क्या है? ये क्या करता है, जो जड़ों से जो पानी एब्जॉर्ब हुआ उसको पूरे प्लांट तक पहुंचाता है। तो ये क्या करता है, पानी का ट्रांसपोर्टेशन करता है। जबकि फ्लोएम क्या करता है, जो फोटोसिंथेसिस से जो फूड बना, भोजन बना, उसको पूरे प्लांट में पहुंचाने का काम कौन करेगा, ये करेगा। तो इसका कार्य है भोजन का ट्रांसपोर्टेशन करना। किसका ट्रांसपोर्टेशन करना? भोजन का। तो जिन प्लांट में ये दोनों पाए जाएंगे उसको आप लोग बोलेंगे वेस्कुलर प्लांट। अब एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, आपने अलग-अलग प्रकार के प्लांट सुने होंगे, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ये ये। दोस्तों थैलोफाइटा में जाइलम और फ्लोएम नहीं पाए जाते, ब्रायोफाइटा में जाइलम और फ्लोएम नहीं पाए जाते, टेरिडोफाइटा वाले जो प्लांट है इनमें जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं, जिम्नोस्पर्म में पाए जाते हैं, एंजियोस्पर्म में पाए जाते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, फर्न ये जो प्लांट है ये किसका एक एग्जाम्पल है, टेरिडोफाइटा वाले प्लांट का एग्जाम्पल है। तो यानी ये आपका एक वेस्कुलर प्लांट है। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सिंपल सी बात है। चलो इसका आंसर बताइए। जब शुक्राणु योनि में जाता है तो वह किस मार्ग से यात्रा करेगा? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, है ना। प्लीज आराम से आप लोग देखिए, आप लोगों को बताना है जब स्पर्म फीमेल बॉडी में जाएगा तो उसका पाथ क्या होगा, है ना, अंदर ट्रेवल करने का। बताओ, चार आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, बताओ ए बी। चलो चलो सॉल्व करने की कोशिश करते हैं डायग्राम के माध्यम से। इधर देखिए, तो ये फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, मादा का प्रजनन तंत्र है। तो स्पर्म शुक्राणु दोस्तों सबसे पहले इसमें जाएगा वजाइना में, क्लियर है क्या? अब देखो ये वाला जो पार्ट है ना, प्लीज मेरी बात को ध्यान से आप लोग समझिएगा, ये वाला पार्ट है यूटेरस यानी गर्भाशय। तो इस यूटेरस का जो ये नीचे वाला पार्ट है ना, या आप लोग बोल सकते हो यूटेरस का जो लोअर एंड है, निचला किनारा है, है ना, इस वाले पार्ट को आप लोग बोलते हो सर्विक्स, ठीक है। तो पहले वजाइना, योनि, योनि के बाद में सर्विक्स, सर्विक्स के बाद में यूटेरस, गर्भाशय, तो इसके बाद में स्पर्म कहां पर पहुंच जाएगा, इन ट्यूब में पहुंच जाएगा, इन ट्यूब में पहुंच जाएगा। इन ट्यूब को बोलते हो फैलोपियन ट्यूब और हिंदी में आप लोग इसको डिंब वाहिका भी बोलते हो। तो सबसे पहले हो जाएगा वजाइना, योनि, योनि के बाद में हो जाएगा सर्विक्स, इसके बाद में यूटेरस यानी गर्भाशय, इसके बाद में फैलोपियन ट्यूब जिसे आप लोग डिंब वाहिका भी बोलते हो या डिंब वाहिनी भी बोलते हो। तो बताओ, आ, वजाइना के बाद में सर्विक्स जिसे आप लोग हिंदी में गर्भाशय ग्रीवा बोलते हो, उसके बाद में यूटेरस, यूटेरस के बाद में ओविडक्ट बोल दो या इसी को आप लोग फैलोपियन ट्यूब के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अच्छा क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ जल्दी से, फिर पांच क्वेश्चन बचे, जल्दी जल्दी करने हैं। पॉलीविनाइल क्लोराइड किस प्रकार का पॉलीमर है, किस प्रकार का बहुलक है? सर बहुलक क्या होते हैं, जो बहुत छोटी छोटी चीजों से मिलकर बने होते हैं। जैसे मोतियों की माला की बात करें तो मोतियों की माला बहुत सारे मोतियों से मिलकर बनी हुई है, नहीं बनी हुई है? बिल्कुल सर बनी हुई है, बिल्कुल बनी हुई है। तो दोस्तों पॉलीविनाइल क्लोराइड एक पॉलीमर है, एक बहुलक है। अगर बहुलक है ये भी बहुत छोटी छोटी चीजों से चीजों से मिलकर बना होगा, ठीक है। तो ये जिन बहुत छोटी छोटी चीजों से मिलकर बना हुआ है, मतलब कुल मिला के पॉलीमर है, बहुलक है। अब बहुलक भी अलग अलग प्रकार के होते हैं, लीनियर पॉलीमर होते हैं, रैखिक बहुलक, branch polymer, cross link polymer. तो कौन सा होगा? देखो प्लीज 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 मेरी बात को ध्यान से समझो। लीनियर पॉलीमर यानी रेखीय बहुलक किसको बोलते हैं, जहां पर जो मोनोमर होते हैं, जो एकलक होते हैं, जिन इकाइयों से वो मिलकर बना हुआ है, अगर वो एक ही लाइन में होते हैं, देखो एक ही लाइन में ना। ब्रांच पॉलीमर में क्या होगा, जैसे मान लो यहां से कुछ ब्रांच निकल रही है, यहां से कुछ ब्रांच निकल रही है, यहां से कुछ ब्रांच निकल रही है, तो ऐसे पॉलीमर को बोलते हैं branch polymer. Cross link polymer किसको बोलते हैं, जैसे मान लो ये एक लड़ी है, ये एक दूसरी लड़ी है, ये तीसरी लड़ी है, देखो ये आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है, ये और ये आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है। क्लियर है क्या? तो ये जो अगर हम लोग बात करें पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड या पॉलीएथिलीन की बात करें, बहुत सारे पॉलीमर्स ऐसे हैं जिसमें मोनोमर एकलक ऐसे जुड़े होते हैं, यानी वो किसके एग्जांपल है, क्रॉस लिंक पॉलीमर के एग्जांपल है। तो ये आप लोगों का जो पीवीसी है पॉलीविनाइल क्लोराइड किस प्रकार का है, आप लोगों का क्रॉस लिंक पॉलीमर है। Option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे, group D 2018 का क्वेश्चन है ये। बताओ किस कक्षक में अधिकतम ऊर्जा होती है? तो आपको पता है कोई भी एटम यानी परमाणु होता है ना, उसके बीच में न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है, इसके चारों ओर कुछ कक्षाएं होती है, कुछ कोश होते हैं जिसे आप लोग इंग्लिश में शेल बोलते हैं। बाकी मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो कोश होते हैं ना, कोश के अंदर होते हैं उपकोश, उपकोश के अंदर होते हैं कक्षक, यानी शेल के अंदर होते हैं सबशेल, सबशेल के अंदर होते हैं ऑर्बिटल। तो ये जो आप लोगों को चार मैंने एग्जांपल दिए हैं, ये ऑर्बिटल के एग्जांपल है, कक्षक के उदाहरण है। तो आपको बताना है किसकी एनर्जी ज्यादा है। तो दोस्तों किसी भी कक्षक की अगर आप लोगों को एनर्जी निकालनी है, देख लो कैसे निकालते हैं। किसी भी कक्षक की अगर आप लोगों को एनर्जी देखनी है, ऊर्जा देखनी है, तो किससे देखते हैं? N प्लस एल से देखते हैं। सर ये क्या हो गया, अभी बताता हूं दोस्तों। N तो होता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं मुख्य क्वांटम संख्या, ठीक है सर। और जो L होता है ना, ये होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं दिगंशी क्वांटम संख्या। समझ में आ गई क्या बात को? ठीक है सर, समझ में आ गई। सर ये मुख्य क्वांटम संख्या कौन सी है? दोस्तों ये जो आगे जो नंबर लिखा हुआ है ना, ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, मुख्य क्वांटम संख्या है। तो कुल मिला के अगर मैं बोलूं n का मान बताओ, इसके लिए 2 है, इसके लिए 3 है, इसके लिए 3 है, इसके लिए 4 है, ठीक है। आपको L के मान भी बताना है। दोस्तों L जो होता है ना, दिगंशी क्वांटम संख्या, ये आपको उपकोष के बारे में बताती है। अगर L का मान 0 है इसका मतलब S उपकोष है, L का मान 1 है इसका मतलब P उपकोष है, L का मान 2 है इसका मतलब D उपकोष है, और L का मान 3 है इसका मतलब F उपकोष है। तो यहां पर उपकोष कौन सा है? P है, इसका मतलब L का मान 1 है। यहां पर उपकोष कौन सा है? S है, यानी L का मान 0। यहां पर उपकोष कौन सा है? P है, P है, P है, तो L का मान 1। यहां पर उपकोष कौन सा है? S, S है, L का मान 0। तो मुझे N प्लस L का मान बताओ। तो इस वाले के लिए N प्लस L का मान कितना हो जाएगा? 2 प्लस 1 3, इसके लिए 3 प्लस 0 3, इसके लिए 3 प्लस 1 4, 4 प्लस 0 4। तो सबसे अधिकतम ऊर्जा किसकी होगी? जिसके N प्लस L का मान अधिकतम होगा। सर इसका भी 4 है, इसका भी 4 है, 3p का भी 4 है, 4s का भी 4 है, तो क्या दोनों की एनर्जी बराबर होगी? दोस्तों जब n प्लस एल समान होना, जब n प्लस एल समान होना, जब n प्लस एल समान होना, तो जिसका n ज्यादा, जिसका n ज्यादा उसकी एनर्जी ज्यादा। तो 3p और 4s में से n ज्यादा किसका है सर? इसका तो n कितना है? 3 है, इसका n कितना है? 4 है, तो 4s वाले की एनर्जी ज्यादा होगी। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जल्दी से बताओ किस विटामिन को विटामिन एम के नाम से भी जाना जाता है, जल्दी से बताओ। तो दोस्तों एक विटामिन है जिसका नाम है विटामिन बी नाइन, जिसे आप लोग फॉलिक एसिड के रूप में भी जानते हैं, जिसको आप लोग फॉलेट के रूप में भी जानते हैं। दोस्तों ये हमारे ब्लड में आरबीसी के निर्माण के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी विटामिन बी नाइन को हम लोग विटामिन एम के नाम से जानते हैं। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे चलिए बताएंगे, यूरेनियम के नाभिक विखंडन से किसके नाभिक मिलते हैं? तो आप लोगों को पता है दोस्तों यूरेनियम का मान लो ये न्यूक्लियस है, नाभिक है, अगर आपने इसमें एक न्यूट्रॉन डाल दिया तो ये अनस्टेबल हो जाएगा, मोटा हो जाएगा, तो ये छोटे छोटे नाभिक में टूट जाता है। इसी प्रक्रिया को बोलते हैं नाभिकीय विखंडन यानी न्यूक्लियर फिजन। आपसे बस ये बोला जा रहा है कि जब यूरेनियम का नाभिक का विखंडन होगा तो आपको किसके नाभिक मिलेंगे, तो इससे मिलते हैं आपको बेरियम और क्रिप्टन के। देखो है ना, ये देखो ये आपका यूरेनियम का था, जब ये फूटा तो छोटे छोटे नाभिक बने ना, तो ये एक नाभिक बन जाएगा क्रिप्टॉन का, एक बन जाएगा बेरियम का, ठीक है। बेरियम और क्रिप्टॉन याद रखेंगे, option number A correct answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, भारी जल की खोज किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मल वाटर क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है H2O। हैवी वाटर, भारी जल का फॉर्मूला क्या होता है, D2O होता है। समझ में आ गई। इस हैवी वाटर का इस्तेमाल कहां पर होता है, जो न्यूक्लियर पावर प्लांट होता है ना, उसमें इसका इस्तेमाल एज अ मॉडरेटर यानी मंदक के रूप में होता है। चलिए सर समझ गए। इसकी डिस्कवरी किसने करी थी? इसकी डिस्कवरी करी थी दोस्तों हेरोल्ड उरे ने। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं क्या डेनियल रदरफोर्ड ने किसकी डिस्कवरी करी थी? देखो अगर आप लोग यहां पर देख रहे हो तो डेनियल रदरफोर्ड ने किसकी डिस्कवरी करी थी? नाइट्रोजन की करी थी। यार याद रखिएगा दोस्तों, नाइट्रोजन की करी थी, ये भी कई बार पूछा जाता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत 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 अच्छा क्वेश्चन है, सीरियसली। तो दोस्तों डेली सुबह 10 बजे आप लोग जुड़ो मेरे साथ में, शानदार क्वेश्चन, सब कुछ अपनी तैयारी बेहतर हो जाएगी, बट आप लोगों को रेगुलरिटी दिखानी पड़ेगी ना, मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, मैं कर रहा हूं तो आपको भी तो करनी पड़ेगी। तो देखो 10 बजे मैं आप लोगों को क्या करवा रहा हूं, डेली यूट्यूब पर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करवा रहा हूं। शाम को 4 बजे मैं आप लोगों के कुछ छोटे छोटे टॉपिक जिससे बहुत क्वेश्चन पूछाता हूं उसका एक वीडियो लेकर आता रहूंगा। जैसे आज मैं ब्रांचेज ऑफ बायोलॉजी, जीव विज्ञान की शाखाएं का करवाऊंगा, है ना क्वेश्चन। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन मानव शरीर में कोशिकाओं को एक साथ रखने में मदद करता है? दोस्तों हमारा जो शरीर है बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है, तो कोशिकाएं क्या आपस में जुड़ी हुई है क्या? तो उन कोशिकाओं को आपस में जोड़ने के लिए कौन सा विटामिन इंपॉर्टेंट है? विटामिन सी इंपॉर्टेंट है। Correct answer option number C. Clear है क्या? विटामिन सी जिसका साइंटिफिक नेम है एस्कॉर्बिक एसिड, जिसकी कमी से गम्स, आपके जो मसूड़े होते हैं इसमें खून आते हैं, ब्लीडिंग आती है, जिसको आप लोग स्कर्वी रोग भी बोलते हो। लेकिन विटामिन सी का एक काम याद रखिएगा, vitamin C benefits the body by holding cells together. ये हमारी बॉडी की कोशिकाओं को जोड़ के रखने में बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? समझ में आ गया? तो दोस्तों मजा आया नहीं आया पहले बताओ। आया मजा? तो ये मजा मैं सबको देना चाहता हूं।
और ये मजा तब आएगा जब रियल में सिलेक्शन होगा। और सिलेक्शन कब होगा? जब आप लोग सीरियसली रोज पढ़ाई करेंगे, प्रॉपरली रिवाइज करेंगे और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करना कि आपको ये भी कर लो, वो भी कर लो, ये भी, सारी चीजें सिंपल रखो। इस क्लास की पीडीएफ आपको science magnet ऐप इंस्टॉल कर लेना प्ले स्टोर पे, वहां पर मिल जाएगी यूट्यूब क्लासेस से। अगर आपको मुझे कंप्लीट थ्योरी पढ़नी है किसी भी एग्जाम के लिए, है ना, अभी मैं Railway Group D के लिए डिटेल science का थ्योरी बैच मेरा लेकर आया हूँ, वो इस कोर्स वाले सेक्शन में मिल जाएगा। एक साल की वैलिडिटी है। अगर आप लोग दोस्तों जब कोर्स लोगे तो एक साल तक आप लोग दे पाओगे। शानदार physics, chemistry, biology proper animation के साथ में बिल्कुल मजा आ जाएगा। आप लोग, मैं क्या बोल रहा हूँ, उससे कोई सा भी एग्जाम देने चल जाओ, आप लोगों का सारा, आप लोगों का इतना शानदार कंटेंट है, सारे एग्जाम आप लोगों के क्लियर हो जाएंगे इजीली, जिसमें जनरल science आती है। और दोस्तों प्लीज टेस्ट सीरीज लगाना मत भूलो। टेस्ट सीरीज अगर मिस कर रहे हो ना तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। एग्जाम का समय पास में एटलीस्ट 25 टेस्ट हो दो आप लोग फुल लेंथ टेस्ट रोज एक दो, जैसे एग्जाम में आप लोगों का आएगा मैथ्स, रीजनिंग, जीके, सारा फुल लेंथ दो, तो आप लोगों को पता है एक फुल लेंथ टेस्ट सीरीज भी अपने पास में प्ले स्टोर पर जाइए, science Magnet ऐप को इंस्टॉल करिए, केवल और केवल एक सौ उनचास रुपए में टेस्ट सीरीज, ठीक है। तो यहां पर बाय नाउ कर लीजिएगा, मैं बताता हूं कैसे ज्वाइन करना है। देखो देखो देखो, सिंपली टेस्ट सीरीज है, खोलोगे तो आएगा railway group D full length test series, इस पे क्लिक करना। टोटल हमारे पास में 30 टेस्ट है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। जैसे मान लीजिए आप लोग पहला टेस्ट अटेंड करेंगे तो जैसे ये आपके पास में उससे पहले दिशा निर्देश होंगे, तो आप इसको एग्री एंड कंटिन्यू कर देना। क्वेश्चन आएगा, अगर आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर आता है, जैसे मान लो इसका आंसर मान लो ऑप्शन नंबर 4 होगा, तो इसको सेव एंड नेक्स्ट कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए आपको अभी श्योर नहीं हो, इसको मार्क करके रखना है कि बाद में देखेंगे, तो मार्क कर देना, मार्क एंड नेक्स्ट। अगर आप लोगों को सीधे ही मान लो 70वें क्वेश्चन पे आना है या 20वें पे आना है या सतहत्तरवें क्वेश्चन पे आना है, तो इस पर क्लिक करोगे ना तो ये सारा आप लोगों को मिल जाएगा, कितने सही, मतलब कितने अभी आपके छूटे हुए हैं, कितने आपने टिक करे हैं। टेस्ट को जब सबमिट करोगे तो आप लोगों को पूछा जाएगा are you sure you want to submit a test, आप बोलना यस, ठीक है। तो जब ये टेस्ट सबमिट करोगे तो प्रॉपर पूरा रिजल्ट आ जाएगा, कितने गलत कितने आपके सही हुए हैं। यहाँ पर आप लोगों को करेक्ट जो हुए हैं उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा, इनकरेक्ट का सॉल्यूशन मिल जाएगा, अनअटेम्प्टेड का सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। और प्रॉपर आप लोगों को सारे सॉल्यूशन दिए गए हैं, तो ये आप लोग ध्यान रखो, टेस्ट सीरीज बिल्कुल भी किसी भी कंडीशन में मिस ना करो, ठीक है। चलिए तो मिलेंगे शाम को 4 बजे और 1 बजे अपनी ऐप पे क्लास है, जिसमें डिटेल में मैं science पढ़ा रहा हूं। मात्र मात्र 699 का कोर्स है, डिटेल में science की थ्योरी मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। समझ में आ गया? तो मेरी तरफ से सब आप लोगों को मिल रहा है, बट आप लोगों को मेहनत करनी है, मेहनत करोगे 100% सिलेक्शन होगा। ऐसा कोई है ही नहीं कि सर मैंने मेहनत कर ली सिलेक्शन नहीं हुआ। मेहनत करो आराम से होगा। बट आप लोग मेहनत कैसे करते हो? एक दिन पढ़ लिया, दो दिन गायब, या कुछ भी रैंडमली कहीं से भी कुछ भी उठा के पढ़ रहे हो। एक प्रॉपरली सीक्वेंस में पढ़ो आप लोग, सारी चीज़ आप लोग के लिए आसान रहेगी। जैसे मैं सीक्वेंस में आप लोगों के लिए सीरीज लेकर आया हूँ, सभी प्रकार के क्वेश्चन मैं इसमें कवर करवाऊंगा। Thank you so much.